गाइस मेरे पास है Moto G14 phone. इसका डिजाइन देखो यार कितना खूबसूरत है। इसका डिजाइन जैसे ही अच्छा है, इसमें अच्छा अच्छा फीचर्स भी मिलता है। आज इस वीडियो में इसका कुछ Hidden features या tips and tricks मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये फोन आता है आईपीएस पैनल के साथ, इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो नहीं है लेकिन उसके जैसा फीचर्स है। जब आप फोन को लॉक करोगे, यहाँ पर लॉक स्क्रीन में सिंगल टैप करोगे तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तरह शो होगा, यहाँ पर क्लॉक दिखाई देगा, नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ शो होता है। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में, डिस्प्ले में आना होगा और यहाँ पर दिखाई देगा एम्बिएंट डिस्प्ले, इसको आपको ऑन कर लेना है। आप फोन को लॉक या अनलॉक करने के लिए पावर बटन को इस्तेमाल करते हो, लेकिन इसमें एक शॉर्टकट है। जब आपको लॉक करना है अब स्क्रीन के ऊपर डबल टैप करिए, फोन लॉक हो जाएगा। जब आपको अनलॉक करना है स्क्रीन के ऊपर डबल टैप करिए, फोन का लाइट तुरंत वेक अप हो जाएगा। इसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में और यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा। Put the display to sleep, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है और यहाँ पर जंप टू लॉक दिखाई देगा, इसको भी आपको ऑन कर लेना है। इसमें पिक्सल क्लॉक विजेट मिलता है, आपको होम स्क्रीन में टैप एंड होल्ड करके रखना होगा। यहाँ पर विजेट्स में आना होगा, यहाँ पर क्लॉक में क्लिक करना है। यहाँ पर बहुत सारा क्लॉक विजेट मिलता है, कोई भी क्लॉक विजेट को टैप एंड होल्ड करके रख सकते हो। इसके बाद यहाँ पर कोई भी एक स्टाइल को आप यहाँ पर सिंगल क्लिक में अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आप देख लीजिए मेरे होम स्क्रीन में एक क्लॉक का विजेट का स्टाइल अप्लाई हो गया है, जो देखने में काफी प्यारा सा लगता है। अगर आपका फोन लॉक है, अब तुरंत कैमरा एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हो तो इसमें एक शॉर्टकट मिलता है। आप जो पावर बटन है उसको डबल बार प्रेस करोगे तो यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन जो है तुरंत ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप फोटो क्लिक कर सकते हो, वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा और यहाँ पर देखा देगा double press the power button, यहाँ पर लॉन्च कैमरा है, इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब देख सकते हो नेविगेशन बटन इसमें है, तो इस नेविगेशन बटन को अगर आप कस्टमाइज करना चाहते हो तो आपको आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर आपको सिस्टम में आना होगा और यहाँ पर नेविगेशन बार दिखाई देगा। यहाँ पर तरह तरह का स्टाइल मिलता है, आपके मर्जी से कोई भी स्टाइल को यहाँ पर आप चूज कर सकते हो। जब आप नया फोन लेते हो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज ऑन नहीं रहता है, आपको आना होगा सेटिंग्स में और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके आना होगा बैटरी में। यहाँ पर बैटरी परसेंटेज दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। अब देख सकते हो मैं फोन को चेक कर रहा हूँ, यहाँ पर फ्लैश लाइट जो है तुरंत ओपन हो गया है। फिर से चेक कर रहा हूँ, यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑफ हो गया है। आपको सबसे पहले आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा और यहाँ पर फर्स्ट टॉर्च दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। इसमें भी साइड बार का फीचर्स मिलता है। अब जो जो एप्लीकेशन को ज्यादा यूज करते हो शॉर्टकट के लिए आप यहाँ पर इंसर्ट करके रख सकते हो। तो यहाँ पर मैं अंतुतु जो ऐप है उसको मैं ले लेता हूँ। अब यहाँ पर देख लीजिए अंतुतु ऐप आ चुका है। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा और यहाँ पर साइड बार दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। अब देख सकते हो मैं फोन को फ्लिप कर रहा हूँ, यहाँ पर तुरंत कैमरा एप्लीकेशन जो है वो ओपन हो चुका है। इसके लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में और यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा और यहाँ पर क्विक कैप्चर है, इसको आप ऑन कर लीजिए। इसमें नोटिफिकेशन हिस्ट्री का फीचर्स है, ऑन करने के लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर नोटिफिकेशन में आना होगा, नोटिफिकेशन हिस्ट्री है, इसको आप ऑन कर लीजिए। 24 आवर्स में आपके डिवाइस में जितना सारा नोटिफिकेशन आएगा यहाँ पर सेव होकर रहेगा, आप बाद में आकर चेक कर सकते हो। अब इतने देर से वीडियो देख रहे हो, आपको एक बोनस टिप्स तो मिलना चाहिए। अब देख सकते हो सेंटर पंच होल के आसपास में एक येलो कलर का लाइट है, जो लाइट है वो हर टाइम ऑन रहता है। मैं कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ लाइट ऑफ नहीं होता है। तो इस लाइट को ऑन करना बहुत ही आसान है। तो आप सबसे पहले मेरा डिस्क्रिप्शन को चेक करिए, एक एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिलेगा जिसका नाम है रिंग रिंग एप्लीकेशन। बहुत ही छोटी एमबी का एप्लीकेशन है, सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो जाता है। तो आप जल्दी से इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। आगे का जो सारा प्रोसेस है मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझा देता हूँ। जब आप पहली बार इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, इसका होम स्क्रीन सेटिंग्स कुछ ऐसे दिखाई देगा। यहाँ पर ऊपर में एक बटन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। एक सर्किल आ जाएगा, इस सर्किल को इस कंट्रोलर के जरिए सेल्फी कैमरे के आसपास में लेकर आना होगा। अगर ये अच्छी तरीके से फिट नहीं होता है तो ऊपर की तरफ जो बार है उसको अप एंड डाउन करके आप फिट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर कलर में टैप करना होगा। यहाँ पर सिंगल कलर को आप सिलेक्ट कर लीजिए, आपका फेवरेट कलर को आप यहाँ पर चूज कर सकते हो। यहाँ पर प्रीसेट कलर कुछ रहता है तो यहाँ पर मैं येलो कलर को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। फिर से आउटर रिंग कलर दिखाई देगा, यहाँ पर मैं प्रीसेट कलर में येलो कलर को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके में क्लिक कर देता हूँ। तो मेरा काम यहाँ पर खत्म हो जाता है। ये लाइट हर टाइम ऑन रहेगा, जितना मर्जी आप ऐप को ओपन करो ये लाइट ऑफ नहीं होता है और देखने में काफी प्यारा सा लगता है। तो क्या सोच रहे हो, जल्दी से जाओ और रिंग रिंग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के लिए बहुत सारा तरीका है दोस्तों। आप वॉल्यूम का डाउन बटन और पावर बटन को सेम टाइम में प्रेस करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जब आप रिसेंट बटन पर टैप करोगे यहाँ पर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप टैप करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसकी साइड बार में भी स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप सिंगल टैप में स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप थ्री फिंगर को टैप एंड होल्ड करके रखोगे तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट हो जाएगा। आप लॉन्ग पेज का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ऐसे आपको थ्री फिंगर को टैप एंड होल्ड करके रखना होगा। इसके बाद यहाँ पर कैप्चर मोड में क्लिक करना होगा। थोड़ी देर के बाद प्रोसेस हो जाएगा। आप जितना मर्जी आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। डिस्प्ले का स्पेसिफाइड एरिया का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो ऐसे। इसके बाद सेव में क्लिक करना होगा, स्क्रीनशॉट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर आपको जेस्चर्स में आना होगा और यहाँ पर दिखाई देगा थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट। तो इस ऑप्शन को आप ऑन कर लीजिए। इसमें एक्स्ट्रा डिम का फीचर्स मिलता है दोस्तों। बहुत बार ऐसे होता है हम लोग रात में फोन को यूज करते हैं और ब्राइटनेस को पूरी की पूरी यहाँ पर लो करने के बाद फिर भी लगता है फोन का ब्राइटनेस ज्यादा है और कम होता तो अच्छा होता है। इसलिए तो दोस्तों इसमें एक्स्ट्रा डिम का फीचर्स दिया है। अब यहाँ पर देख सकते हो मेरा ब्राइटनेस कितना ज्यादा है। मैं सिंगल क्लिक में इसका ब्राइटनेस को तुरंत कम कर देता हूँ। आपका ब्राइटनेस कम होने के बाद भी आप उसको और भी ज्यादा कम कर सकते हो इस एक्स्ट्रा डिम की फीचर्स से। ये अगर नहीं रहता है तो आप पेंसिल आइकन में क्लिक करके इसको इंसर्ट कर सकते हो। दोस्तों इसमें ऐप लॉक और ऐप हाइड का फीचर्स तो नहीं मिलता है, लेकिन एक फीचर्स मिलता है जो ये दोनों फीचर्स का बाब है। दोस्तों यहाँ पर आपको आना होगा और यहाँ पर देखा देगा फोकस मोड, वो टैप एंड होल्ड करके रखना होगा, सीधा आ जाओगे सेटिंग्स में। आप चाहते हो तो कोई भी एप्लीकेशन को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो और फोकस मोड को ऑन कर सकते हो। तो फोकस मोड को मैंने ऑन कर लिया। अब देख सकते हो बीजीएमआई गेम जो है वो ब्लैक एंड व्हाइट हो चुका है, ये गेम ओपन नहीं होगा। अब अगर फोकस मोड को ऑफ नहीं करते हो तो ये ऐप जो है वो काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप सिंगल क्लिक में इसको ऑफ भी कर सकते हो। इसके बाद इस ऐप को यूज कर सकते हो। अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए एक इंटरेस्टिंग फीचर्स इसमें है जो है वीडियो इनहांसमेंट मोड।
तो आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर आपको आना होगा डिस्प्ले में। यहाँ पर देखा देगा दोस्तों वीडियो डिस्प्ले इनहेंसमेंट, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। इसको ऑन करने के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो डिस्प्ले में जो कलर है वो कितना ज्यादा बूस्ट हो गया है और कौन सा कौन सा ऐप इस मोड को सपोर्ट करता है यहाँ पर दिखाई देगा। ये फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड 13 के साथ आता है, इसलिए तो दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा वॉलपेपर मिलता है। वॉलपेपर को चेंज करने के लिए आपको टैप एंड होल्ड करके रखना होगा और यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल में क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पर चेंज वॉलपेपर दिखाई देगा, यहाँ पर ऑन डिवाइस वॉलपेपर दोस्तों आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा अच्छा वॉलपेपर मिलता है। आप कोई भी वॉलपेपर को आप यूज कर सकते हो। जब आप फोन को स्विच ऑफ करने के लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करते हो तो यहाँ पर पावर मेनू नहीं आता है, गूगल असिस्टेंट ओपन होता है। तो पावर मेनू लेकर आने के लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में और यहाँ पर आपको आना होगा जेस्चर्स में और यहाँ पर देखा देगा press and hold the power button है, होल्ड फॉर असिस्टेंट है, इसको आपको ऑफ कर देना है। इसके बाद जब आप पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करोगे तो यहाँ पर पावर मेनू खुलकर आ जाएगा। इसमें भी फ्लिप टू म्यूट का फीचर्स मिलता है, तो इसके लिए आपको आना होगा सीधा डायलर में, यहाँ पर थ्री डॉट में क्लिक करना होगा, यहाँ पर सेटिंग्स में आना होगा और यहाँ पर फ्लिप टू साइलेंट दिखाई देगा दोस्तों, इस ऑप्शन को आप ऑन कर लीजिए। जब आपके फोन में इनकमिंग कॉल आएगा, फोन को पलट दोगे तो फोन साइलेंट हो जाएगा। इसमें भी डार्क मोड का फीचर्स मिलता है, आपको आना है सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर डिस्प्ले में आना होगा और यहाँ पर डार्क थीम दिखाई देगा, इसको आप ऑन कर लीजिए। ऑन करने के साथ साथ पूरी पूरी डार्क हो जाएगा। अगर आप डार्क मोड पे फोन को यूज करते हो तो आपका बैटरी बहुत ही कम ड्रेन होगा। अगर आप चाहते हो तो इस डार्क मोड को शेड्यूल करके भी यूज कर सकते हो। आपके फोन में बहुत सारे एप्लीकेशन है, आप चाहते हो किसी भी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन को डिसेबल करने के लिए तो आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में और यहाँ पर आपको आना होगा सीधा ऐप्स में, सी ऑल ऐप्स में क्लिक करना होगा और यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन को आप डिसेबल कर सकते हो। यहाँ पर आप सिंगल क्लिक में आना होगा और यहाँ पर नोटिफिकेशन को आप पोस्ट कर दीजिए, डिसेबल हो जाएगा। आप देख सकते हो इस फोन को मैं नेविगेशन बटन में यूज कर रहा हूँ। इसको अगर आप जेस्चर्स में फुल स्क्रीन में यूज करना चाहते हो तो आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा, यहाँ पर है सिस्टम नेविगेशन, टैप करना होगा और यहाँ पर जेस्चर्स नेविगेशन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जब आप फोन को जेस्चर्स में यूज करोगे यहाँ पर स्मूथनेस बहुत ही अच्छा मिलेगा। इस फोन का डिस्प्ले का साइज बड़ा है, इसलिए तो इसमें वन हैंड मोड का फीचर्स दिया है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हो इस फोन को मैं बहुत ही आराम से वन हैंड में यूज कर रहा हूँ, जब मर्जी होगा फुल स्क्रीन में यूज करूंगा। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर जेस्चर्स में आना होगा, वन हैंड मोड दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। अगर आपका आंख कमजोर है, अब बिना चश्मे के फोन को यूज करना चाहते हो तो इसमें एक फीचर्स मिलता है मैग्निफिकेशन करके, आपको आना होगा सेटिंग्स में, असिस्टिबल में आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर मैग्निफिकेशन दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। इसका शॉर्टकट भी ऑन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैं टैप करता हूँ तो जिधर उंगली लेकर जाता हूँ स्क्रीन जो है जूम हो जाता है और आप इजीली छोटे छोटे यहाँ पर वर्ड को पढ़ पाओगे। इस फोन में भी कलर पैलेट का फीचर्स मिलता है, आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में और यहाँ पर डिस्प्ले में आना होगा और यहाँ पर देखा देगा कलर पैलेट। तो यहाँ पर तरह तरह का कलर मिलता है, आपकी मर्जी से आप कोई भी कलर को चूज करके यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो वो जो कलर मैंने सिलेक्ट किया था यहाँ पर अप्लाई हो गया है, जो देखने में काफी खूबसूरत लगता है। इस फोन में लेफ्ट टू चेक का फीचर्स मिलता है। मान लो आपका फोन लॉक होकर टेबल में पड़ा रहता है उठाओगे तो स्क्रीन का लाइट तुरंत वाइक अप हो जाएगा और आप फेस अनलॉक देकर फोन को अनलॉक कर सकते हो। इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में, यहाँ पर डिस्प्ले में आना होगा और यहाँ पर दिखाई देगा लेफ्ट वेक, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। आप चाहते हो जब आपके फोन में इनकमिंग कॉल आए, रिंगटोन के साथ साथ आपका फोन वाइब्रेट करना स्टार्ट कर दे, तो इसके लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी में क्लिक करना होगा, वाइब्रेशन एंड हैप्टिक्स, तो इसको आपको ऑन कर लेना है और यहाँ पर रिंग वाइब्रेशन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। इसके कैमरे से खींचा हुआ कुछ भी फोटो को आप इजीली एडिट कर पाओगे। तो यहाँ पर फोटो के ऑप्शन में आना होगा और यहाँ पर एडिट ऑप्शन में क्लिक करना होगा। यहाँ पर तरह तरह का फीचर्स मिलता है। अब थोड़ा टाइम देकर आप कोई भी फोटो को इजीली एक बेहतरीन लुक दे सकते हो। इसके लिए आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करना नहीं होगा। दोस्त ये तो था कुछ फीचर्स जो Moto G14 में देखने को मिलता है। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो आपके दोस्त के साथ ये वीडियो शेयर कर देना, आपको दोस्त को भी पता चलेगा Moto G14 में ऐसे अमेजिंग अमेजिंग फीचर्स मिलता है।